नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शर्मा अंग्रीश आपका स्वागत करता हूं the legal chamber में। अब दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम एक बेहद बड़ी ऑनरेबल supreme Court की जजमेंट आप लोगों के लिए यहां पर लेकर आए हैं। देखिए दोस्तों, अक्सर मुझे जब लोग कॉल पर कंसल्ट कर रहे होते हैं तो वो बोलते हैं कि सर हमारी संपत्ति पर मेरे भाई ने, मेरी बहन ने, हमारे किसी दूसरे पारिवारिक सदस्य ने, किसी दोस्त ने, किसी गांव वाले ने या किसी बाहरी व्यक्ति ने कब्जा जमा कर रखा है। अब अगर हम उनसे कब्जा खाली कराना चाहें तो हमें तो कोर्ट में कई साल लग जाएंगे और इसके बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि केस हमारे पक्ष में ही आएगा। तो ऐसी स्थिति में कोई कानून या जजमेंट हमें ऐसी बताएं जहां पर हम मात्र एक दिन के भीतर संपत्ति से कब्जा खाली करा सकते हैं। अब आज की वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक के ऊपर क्लियरेंस देने वाला हूं कि Supreme Court की कौन सी जजमेंट है जिसका सहारा लेते हुए मात्र एक दिन के अंदर आप अपनी संपत्ति वापस पा सकते हैं। इसके अलावा अगर उस जजमेंट की हम बारे में बात करें, क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है कि यूट्यूब पर कई लोग इस जजमेंट पर ऑलरेडी वीडियोस डाल चुके हैं जो कभी भी आपको प्रॉपर जानकारी दे ही नहीं रहे। आप यकीन माने, अगर आप उनके बताए गए स्टेप्स फॉलो करते हैं तो आपके ऊपर उल्टा क्रिमिनल केस 110% होगा ही होगा। अब मैं ऐसा आखिरकार आपको क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इसी चीज से संबंधित मैं एक जजमेंट भी आप लोगों को और क्लियर करूंगा। और अगर आप लोग उस जजमेंट का फायदा नहीं उठा सकते किसी कारणवश, तो आपके लिए सबसे बेहतरीन उपाय क्या होगा जहां पर आप जल्द से जल्द अपनी पक्ष की जमीन वापस ले लें और दूसरी पार्टी ज्यादा लंबा केस ना चला सके। यह सारी कंप्लीट ए टू जेड जानकारी मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूं। अब दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं, अगर आप लोगों को हमारी तरफ से किए गए एफर्ट्स अच्छे लगते हैं, तो मेरा आप लोगों से अनुरोध है इस वीडियो का आप लाइक जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और अपना वैल्यूएबल comment comment सेक्शन में जरूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, अब आज की इस वीडियो को हम ज्यादा लंबा ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों, सबसे पहले वीडियो की स्टार्टिंग में एक महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को दे दी जाए। देखिए, अगर आप लोगों की कोई भी लीगल समस्या है, अगर आप लोग मेरे थ्रू पर्सनली लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को नंबर भी दिया है। उस नंबर पर आप कॉल करके अपनी कॉल बुक कराकर डायरेक्टली मुझसे लीगल एडवाइस पा सकते हैं। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं अपनी आज की इस वीडियो की ओर। देखिएगा, सबसे पहले आप लोगों को जानना अनिवार्य है कि आखिरकार एक व्यक्ति संपत्ति पर कब्जा बरकरार रखकर मालिक क्यों बनता है। देखिए, आप लोग जैसे कि मैं आपके कमेंट्स पढ़ता हूं या आप लोगों से बातें करता हूं तो आप लोगों का कहना है कि सर जमीन हमने अपने पैसों से खरीदी, हमारी जमीन है, हमारे दादा परदादा ने खरीदी, और अगर कोई दूसरा व्यक्ति उस पर कब्जा कर लेगा तो ऐसे तो यहां पर हमेशा बाहुबली व्यक्ति जीतेगा। जब पैसा किसी और का लगा है तो क्यों कोई व्यक्ति कब्जा करके उसका मालिक बन जाता है? देखिए, कब्जा करने से कभी भी कोई मालिक नहीं बनेगा अगर आप वहां पर जब तक लापरवाही ना कर रहे हो। देखिए, अगर किसी ने आपकी संपत्ति पर कब्जा किया है, कानून हमेशा आपकी मदद करता है, पर जैसे ही आपने लापरवाही बरती, आपने 12 साल से ज्यादा समय निकाल दिया और वो कब्जा करते रहा, तो यह माना जाता है कि आप अपने अधिकारों के लिए सो रहे थे, आपने अपनी जमीन पर लापरवाही बरती, इसी वजह से आपकी संपत्ति पर कोई लंबे समय से कब्जा कर कर बैठा रहा और वो सेक्शन 27 आर्टिकल 65 ऑफ लिमिटेशन एक्ट का इस्तेमाल करके संपत्ति का कब्जा पाने के लिए सेक्शन 34 रिलीफ एक्ट में डिक्लेरेशन का दावा डाल देता है और इसी कानून का सहारा लेते हुए मालिकाना हक पाने के लिए कोर्ट में चला जाता है। नाउ अब यहां पर दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपने किसी को अपनी मर्जी से किराए पर संपत्ति दी है, आपने किसी को अपनी मर्जी से रहने के लिए अलाउड किया है, तो वो कितने सालों तक केस लड़ ले, कितने ही सालों से कब्जे में क्यों ना हो, वो कभी भी उसका मालिक नहीं बनेगा। ये सिंपल सी चीज है जो आपको मैं साफ तरीके से क्लियर कर देना चाहता हूं। नाउ अब ये टॉपिक थोड़ा सा हम साइड में करते हैं। अब बात करते हैं कि कैसे आप मात्र एक दिन के भीतर अपनी संपत्ति से कब्जा खाली करा सकते हैं। और यकीन मानो मैं आपको लिख कर भी दे दूंगा, यूट्यूब पर इतने सारे लोग हैं जो इसी एक जजमेंट का गलत तरीके से आपको यहां पर समझाना कर रहे हैं, यानी कि आपको गलत तरीके से बता रहे हैं। और आप यकीन मानो आपके ऊपर क्रिमिनल केस होगा ही होगा अगर आपने उनके बताए हुए स्टेप फॉलो कर लिए। अब सबसे पहले मैं जजमेंट आपको क्लियर करूं डिस्प्ले पर दिखाकर कि आखिरकार जजमेंट कौन सी है, उसके अंदर फिर स्पेसिफिक क्लोज बताऊंगा कि जजमेंट के कौन से पॉइंट में लिखा है जो आपको ध्यान देना है। एक बार डिस्प्ले पर ध्यान दीजिएगा, आपको केस टाइटल अब दिखाई दे रहा होगा। देखिएगा दोस्तों, केस टाइटल है हमारा Poonaram versus Motiram dead through legal representative, 29 जनवरी साल 2019 की ये हमारी जजमेंट है। नाउ केस टाइटल अब आपको क्लियर हो गया। अब एक बार डिस्प्ले पर ध्यान दीजिएगा, मैं इसका स्पेसिफिक क्लोज आपको डिस्प्ले पर दिखाकर समझाऊं कि Supreme Court की जजमेंट में आखिरकार बताया क्या गया है और आपको गलत जानकारी कैसे दी जा रही है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों डिस्प्ले पर। अब ध्यान दीजिएगा इसके थर्टींथ क्लोज पर। जी हां, जजमेंट का थर्टींथ क्लोज आप देखें तो ये क्या बोल रहा है, a casual act of possession, कि अगर कोई केवल पोजेशन लेने की कोशिश कर रहा है तो ये चीज उस प्रॉपर्टी के राइटफुल ओनर के राइट्स को फर्क नहीं गिरेगी, उसके पोजेशन के राइट्स को कोई प्रकार का डैमेज नहीं करेगी।
अस्ट्रे एक्ट ऑफ ट्रेसपास की केवल किसी ने संपत्ति में घुसने की कोशिश की है या हाल फिलहाल में घुसकर बैठा उसका लंबा समय नहीं हुआ है। देखिए साफ लिखा है which have not matured into settled possession, वो सेटल्ड तरीके से उस कब्जे पर लंबे समय से बरकरार नहीं है। तो कानून कहता है, ये जजमेंट बोलती है, कैन बी ऑब्स्ट्रक्ट और remove by true owner even by using necessary force, कि जो संपत्ति का असल मालिक है वो बल का प्रयोग करके भी उसको संपत्ति में घुसने से या तो रोक सकता है या उसको कब्जे से बाहर फेंक सकता है। पर ध्यान देने वाली बात क्या है, वो ट्रेसपास का एक्ट होना चाहिए, वो मैच्योर्ड पोजेशन नहीं होना चाहिए। अब मैच्योर्ड पोजेशन क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। देखिए मैच्योर्ड पोजेशन का मतलब है कि एक इंसान लंबे समय से संपत्ति पर कब्जे पर बैठा हो, अगर लंबे समय से वो कब्जे में है तो वो मैच्योर्ड पोजेशन बन जाएगा और आपको कब्जा खाली कराने के लिए वहां पर कानून का सहारा लेना पड़ेगा। अगर आप जबरदस्ती संपत्ति में घुसेंगे कि मेरी संपत्ति है मैं बाहर करूंगा, तो आपके ऊपर क्रिमिनल या हाउस ट्रेसपास की एफआईआर होना तय है। इसीलिए बोला जाता है कि यूट्यूब पर किसी की बातों में ना आओ जब तक वो रेलिवेंट जजमेंट को स्पेसिफिक तरीके से आपको ना समझाएं कि आपको क्या स्टेप लेने हैं और क्या नहीं लेने। मैंने तो जजमेंट के अंदर बताई गई एक एक चीजें सिंपल लैंग्वेज में बताई। अब ये जजमेंट तो आपको क्लियर हो गई। अब इसी चीज को Supreme Court पहले भी क्लियर कर चुका है। पहले मैं डिस्प्ले पर दिखाकर आपको केस टाइटल क्लियर कर दूं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आखिरकार जजमेंट में बोला क्या गया है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिएगा केस टाइटल था Rame Gowda dead by legal representative versus M Varadappa Naudi dead legal representative and another. साल 2004 की जजमेंट है, वन एस सी सी सेवन सिक्स नाइन इसका साइटेशन नंबर है। ऑनरेबल Supreme Court की थ्री जजेस की बेंच की तरफ से यह फैसला दिया गया। यह बताया गया है इसमें कि यह चीज साफ है, देखिए लिखा है it is just clear that कि अगर इंडियन कानून की बात आएगी तो कोई भी इंसान अगर पीसफुल पोजेशन में है, शांतिपूर्वक कब्जा जमा कर बैठा है, तो कानून उसको यहां पर क्या करेगा, उसके पोजेशन को बरकरार रखाएगा और वो वहां पर किसी भी दूसरे इंसान को रीजनेबल फोर्स यूज करके बल का सहारा का इस्तेमाल करके बाहर करने की कोशिश कर सकता है। हां, इसके आगे बताया गया है कि एक राइटफुल ओनर यानी कि जिसका संपत्ति पर हक है, अगर उसको गलत तरीके से डिस्पोजेस कर रखा है तो वो क्या करेगा, वो कानून का सहारा लेकर ही अपनी संपत्ति पर कब्जा वापस पा सकता है। यानी कि दोस्तों यहां भी आपको क्लियर हुआ कि अगर भाई किसी ने आपको हाल फिलहाल में कब्जे से बाहर करने की कोशिश की है या कोशिश कर रहा है तो आप बल का प्रयोग करो, कोई दिक्कत नहीं है। आप अपने आप को जितना जरूरी है उतने बल का इस्तेमाल करके संपत्ति पर बनाए रखने की पूरी कोशिश कर सकते हैं। पर अगर आपको कब्जे से बाहर कर दिया है या किसी और ने कब्जा ले रखा है और वो मैच्योर्ड पोजेशन में है तो अब आपको कोर्ट में जाना पड़ेगा, प्रॉपरली सूट फॉर पोजेशन डालना पड़ेगा कोर्ट केस लड़ना पड़ेगा और उसके सहारे से ही संपत्ति से कब्जा वापस पाना पड़ेगा। अगर आप जजमेंट का गलत तरीके से इंटरप्रिटेशन करते हैं तो आपके ऊपर एफआईआर होना पूरी तरीके से तय है। और वैसे भी जजमेंट केसेस में काम आती है आपके, जब कल को केस होगा वहां पर आप जजमेंट के सहारे से यह बोल सकते हैं कि हमने तो इसकी गाइडलाइन फॉलो करी, और एफआईआर आपके ऊपर तुरंत होती है, जिसको क्वाशिंग कराने के लिए फिर आपको हाई कोर्ट 482 सीआरपीसी में जाना पड़ता है। तो इसीलिए एक नॉलेजेबल एडवोकेट की गाइडेंस से स्टेप फॉलो करें, ऐसा नहीं कोई भी कुछ बोल दे और आपने जाकर वो काम कर दिया। नाउ अब आप कहेंगे सर हमारी जमीन किसी और ने कब्जा किया, हम आखिरकार कोर्ट में क्यों जाएं? कोर्ट में जाएं, सालों खराब करें, पैसा खराब करें, और दूसरी पार्टी तो हमें केसेस में अटका कर रखेगी, Supreme Court तक लड़ती रहेगी, हम तो 20-30 सालों तक फंसे रहेंगे। जी नहीं दोस्तों, अगर आपको कानून की समझ है, आपको पता है कि कौन से प्रावधान के अंदर केस डालना है, तो यकीन माने आपको हरासमेंट फेस करनी नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का सेक्शन 6 हमें यही बताता है। सेक्शन 6 कहता है कि अगर किसी ने आपको प्रॉपर्टी से डिस्पोजेस करा है, कब्जे से बाहर कर दिया है, तो शुरू में तो मैंने आपको बताया था पूनाराम मोतीराम कि आप बल का प्रयोग करके उसको रोक सकते हैं, पर किसी कारणवश आप बल का प्रयोग नहीं कर पाए, आपको पता नहीं लगा, तो सेक्शन 6 का आप वहां पर सहारा ले सकते हैं। सेक्शन 6 क्या बोलता है, एक बार डिस्प्ले पर देखकर ध्यान दीजिएगा। सेक्शन 6 बोलता है suit by person dispossess of immovable property, यानी कि अगर एक व्यक्ति जो अपनी अचल संपत्ति से बाहर कर दिया गया है तो वो सेक्शन 6 के अंदर केस डाल सकता है। देखिए क्या बोला गया है कि एक व्यक्ति जिसको उसकी कंसेंट के बिना, उससे बिना परमिशन लिए संपत्ति से बाहर कर दिया, कानून को फॉलो अप नहीं किया, कोई कोर्ट से ऑर्डर नहीं लिया, तो वो क्या कर सकता है, वो सेक्शन 6 के अंदर केस डालकर अपनी संपत्ति से कब्जा वापस पा सकता है। इसका सेकंड क्लोज देखिएगा जो कुछ कंडीशन आपको बताता है कि अगर आपको किसी ने संपत्ति से बाहर कर दिया तो 6 महीने के अंदर ही आपको ये केस डालना है। अगर 6 महीने के बाहर चले गए तो आप इस सेक्शन में केस नहीं डाल सकते, आपको दूसरे सेक्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। बी क्लोज बोलता है कि अगर आपको गवर्नमेंट ने कब्जे से बाहर किया है, सरकार ने, तो आप ये सेक्शन यूज नहीं कर सकते। तीसरी कंडीशन बोलती है कि अगर आपने इस सेक्शन के अंदर अपना केस डाला है और केस का फैसला जो भी आएगा उसके खिलाफ अपील दाखिल नहीं हो सकती, यानी कि वो फाइनल फैसला होगा, उस पर आपको सालों अटके नहीं रहना पड़ेगा कि अब वो अपील में गया, अब हाई कोर्ट गया, अब Supreme Court गया। जी नहीं, जो फैसला होगा वो फाइनल फैसला है और वो दोनों पार्टी को मानना पड़ेगा। तो यहां से दोस्तों आप समझ गए कि आप सेक्शन 6 के अंदर केस डालते हैं तो मात्र 2 से 3 से 4 साल मैक्सिमम बता रहा हूं मैं, इसके अंदर आपके केस का निपटारा हो जाएगा और दूसरी पार्टी उस फैसले के अपील में भी नहीं जा सकेगी। और सबसे बड़ी बात, ध्यान देने वाली बात क्या है, 6 महीनों के अंदर जैसे ही आपको कब्जे से बाहर किया है, किसी ने कब्जा ले लिया है, उसके 6 महीने के भीतर आपको केस डालना पड़ेगा। और अगर हम बात करें वही पूनाराम मोतीराम एक दिन में कब्जा खाली कराने वाली बात की, तो अगर कोई मैच्योर्ड पोजीशन में था, कोई किराएदार या थर्ड पार्टी था, अगर आप बल का प्रयोग करके उसको बाहर भी कर रहे हैं तो सेक्शन 6 वो भी इस्तेमाल करेगा। तो यहां से आपको समझ में आ गया कि गलत गाइडेंस के चलते कोई भी लीगल स्टेप ना ले, वरना एफआईआर भी होगी, वो सेक्शन 6 में केस भी डालेगा, संपत्ति पर कब्जे में वापस आ जाएगा। फिर भी आपको दूसरे सूट फॉर पोजेशन में जाना पड़ेगा। तो जब आपको जाना ही वहीं पड़ेगा तो क्यों ना शुरुआत में ही सही गाइडेंस के साथ केस डालें, अपने ऊपर एफआईआर, समय पैसा खराब होने से बचा ले। तो यहां से आपको अब क्लियर हो गया होगा कि किस कंडीशन में आप मात्र एक दिन में कब्जा खाली करा सकते हैं, किस दिन में आपको यहां पर सेक्शन 6 का सहारा लेना है और किस कंडीशन में आपको नॉर्मल सूट फॉर पोजेशन या डिक्लेरेशन सूट डालना है। उम्मीद करता हूं वीडियो के अंदर मिली जानकारी आप सभी लोगों के लिए बेहद ज्यादा लाभदायक साबित होगी। अगर वीडियो के अंदर मिली जानकारी आप सभी लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को आप लाइक, शेयर और comment जरूर कीजिएगा। वीडियो से जुड़ा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे comment सेक्शन में भी लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग मुझसे पर्सनली सलाह यानी कि लीगल एडवाइस लेना चाह रहे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को नंबर भी दिया है, उस नंबर पर आप कॉल करके अपनी कॉल बुक कराकर डायरेक्टली मुझसे लीगल एडवाइस पा सकते हैं। और अगर आप इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियोस रोजाना पाना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन आप जरूर दबा दें।